आप सबका फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो में आपको एक बहुत ही helpful सी ट्रिक कह लीजिए या फिर आपको solution आपको मेल गया क्योंकि सबकी problem होती है कि foundation और concealer के बिना हम कैसे कर सकते हैं make-up को make-up को करना है foundation और concealer के बिना तब ही कर सकते हैं जब हम कभी-kभी जल्दी में होती है तो हमारा मन करता है कि foundation और concealer के बिना कैसे make-up करें कैसे नहीं होता है वहाँ पर जो आया कभी-kभी guys कुछ लोग ऐसे करते है कि foundation कैसे लिए लोग जी लगा लिया और powder को लगा लिया चलो- यह आपकी problem का solution नहीं होता, problem का solution आपको इस video में मिलेगा, क्योंकि foundation I know foundation को जब हमने इस correct way में मिलगाना है तो वो time consuming होता है, time consuming होता है, मैं आपको यह नहीं बता हूँ कि foundation को फटावट से कैसा लिगाओ, क्योंकि time consuming ही है, because foundation liquid form होता है, liquid form को हमारी face पे set करने के लिए हमें थोड़ा सा time रखता है, dabbing motion होता है या फिर brush से होता है, दोनों में थोड़ा सा time consuming होता है, तो अगर हमने 1 minute में या 2 minute में makeup करना हो, वो भी अच्छा वाला, तो वो भी बिना foundation और concealer के, तो उसका solution आपको इस video में है, मिल जाएगा, so video को end तक देखिए, आज की makeup look होने वाली है, बिना foundation, बिना concealer के, कैसे कर सकते हैं, और video, video तो, video तो कम है, मतलब जादा time consuming नहीं है video, पर जो makeup look होने वाली है, वो भी आप जल्दी जल्दी में कर सकते हो, अगर आपने किसी के घर गएस्पन के जाना है, आपने ही चाहते कि आपको वो इतना loud makeup करना है, foundation लगाओ, concealer लगाओ, हाइलेट करो फेस को, यह नहीं कर करना चाहते है, कम समय में त्यार होना चाहते हो, बर लुक आपको यसी ही चाहिए, तो उसका solution आपको इस वीडियो में है, तो उड़ी वीडियो को एंड तक देखेगा, वीडियो स्टार्ट करने है, so let's get started, face wash करने के बाद, guys, आप मैंने सबसे पहले face पे लगाया है, makeup करन करने से पहले, वो है moisturizer, आप कोई भी moisturizer यूज़ कर सकते हो, according to your skin, oily या dry skin, या normal skin के according, johns आपको moisturizer suit करता है, आप वहला apply कीजिए, यहाँ पर moisturizer को मैंने apply कर लिया है, और उसके बाद blend भी कर लिया है, अच्छी से, लगाने के बाद moisturizer को primer की बारी आती है, moisturizer, primer, सबसे पहले face को wash क करना, फिर moisturizer करना, और प्राइम करना, यह तीनों काम अगर आपने makeup से पहले कर लिए ना, तो आपकी skincare भी हो जाती है, एक तरह से, ठीक है, foundation या कुछ भी आप लगा रहे हैं, बाद में लगाते हो, PB cream, CC cream, तो आपके open pores में नहीं चली जाती है, अगर वो जाती है, तो हमें pim कब होगा बिना foundation, और बिना concealer के साथ, तो यहाँ पर मैंने देख रहा हूँ, इसको इतनी quantity में मैं पहले आपको दिखा दिया है, वो इतनी quantity में मैं इसको लिया, यहाँ पर मेरा shade मुझे, I think so, बीज है, नॉर्मल, ठीक है, तो वो वले shade के साथ, मैंने medium shade था, यहाँ पर मेर तो आपको, I think so, मुझे लगता है, तीन shade अवेलिबल होंगे, तीन या दो, तो आप उनमें से according to your skin type, आप लेख सकते हैं, कौन सा shade आपको लेना है, तो यहाँ पर मैंने यह वाला shade लिया, और इसको dot-dot form में लगा कर डब-डब कर यह फिंगर के साथी, रफली, ठीक है, ने beauty blender से कीज़ी है, फिर यहाँ पर मैंने बाद में, settings free के साथ, beauty blender को wet कर लिया है, और एक बारी उसके उपर dab-dab कर लिया है, ठीक है, रबनी करना है, तो वो cake ही नहीं लगएगा, ठीक है, तो ऐसे कर सकते हैं, अगर आपको लगता है, कि आप से easily blend नहीं हुआ, तो से, एक बा foundation भी नहीं अप्लाय की है, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर like me 9 to 5 का ही मैंने compact powder है, यहाँ पर इसमें आपको 2 shades available होंगे, तो यहाँ पर मेरे पास एक थोड़ा से light, और दखो, light की वज़ा से दोनों shade ही नहीं दिख रहे हैं, तो यह दिखो, थोड़ा से difference आपको और यह उसके बाद यहाँ पर यह वाला shade जो मैंने आपको दिखाया है, यह वाला shade मैंने apply करना अपने face पे, ठीक है, तो मैंने brush के साथ मतलब set करना अपने base को तो यह वाला powder लिया है, तो बस उसको सारा face पे set कर लेना है, base को, एक बर base करने के बाद पाउडर से set जरूर कर है, ठीक है, तो यहाँ पर मेरे तो नहीं मुझे लगा, तो मैंने नहीं apply किया, so, set करने के बाद powder से, यहाँ पर blush है, Miss Rose का, यह bronzer मैंने यहाँ पर लिया है, brown color का blush, तो इसको मैंने blush brush के साथ ही contouring की तरह है, as a work करना है, ठीक है, तो हमने इसके साथ अपनी contour कर लेना है face को, जादा में को जादा loud contouring नहीं चाहिए, बहुत ही light से चाहिए, तो यहाँ पर बस, यहाँ पर cheekbone पर, और सारा अपने face को contour कर लूँगी, और बहुत ही अच्छे से contouring करता है, pigmented बहुत ही अच्छा है, यह बहुत ही अच्छा लगता है, बलब एक बार, एक या दो बारी में काम कर देता है, जादा लेना नहीं पड़ता, बार-बार उसमें से जाजा कर ठीक है, तो यहाँ पर बस, jawline और nose की contouring, forehead की, peak bone की contouring मैंने complete कर लिए, nose की, यहाँ पर मैंने finger के साथ, आपके सामने वीडियो में शो हो रही है, आपको, ऐसे ही contour कर लिए, अपने face को पूरे अधर का eyebrow Maybelline, I think so Maybelline का है यह, brown gel eyeliner, तो यहाँ पर मैंने इसको brow filler की तरह रंगो किया, यह एंगल ब्रश की तरह, एंगल ब्रश से, मैंने अपने brows को feel कर लिया, यह दिखो हमारा brush कितना गंद है पीछे से, तो इससे जो ना, eyebrows बहुत ही अच्छे बन जाते हैं, और बहुत ह अच्छे लुक आती है, एक तो एंगल ब्रश से बहुत अच्छा वो है ना, काम वोक कर जाता है, ब्रश है ना, बहुत ही अच्छे से लग जाता है, और नाच्छे लुक पी देता है, because of a Maybelline gel eyeliner, ठीक है, तो यहाँ पर दोनों ब्रोज को मैंने फिल कर लिया है, दोनों eyebrows को फिल करनी के बाद, जो है हमारा eyebrow भी, eyebrow का tutorial भी आपको मेल गया, ठीक है, तो यहाँ पर thin-thin eyebrows वैसे अच्छे लगते हैं, ठीक है, loud makeup नहीं है, अगर loud होता तो broad अच्छे लगते, तो यहाँ पर thin-thin eyebrows, और फिर याँप मैंने guys, liner और mascara को भी apply कर लिया है, so, अब time है blush का, blush क्विकप में लेने तो मैं ब्लश गई थी मतलब चलो आप माई ठील के लगाना था फिर यादा कि नहीं रेने दिते हैं आज हाइलाइटर को अप्लाइए करते हैं तो मैं तो यहाँ पर दखेए हाँ हाइलाइटर की और फोड़ा सा गोल्डन में आता है थोड़ा तो ये वाला कलर मैंने हाइलाइटर का नोज पर अप्लाइज कर लिया है एंड इसी वाले हाइलाइटर को अपनी मैं आइब्रो बोन पे भी लगा लूंगी जो बच्छा फिंगर पे देख रही थी कितना रहता है अभी और तो बस वो मैं लगा रही हूं आइब्रो बोन पे और यहां पे फूरेट पे मैंने ऐसे ऐसे करके लगा लिया तो अब चीक् ब्रश इसलिए लिया है क्योंकि मैं को जादा लावड लुक नहीं देनी मतलब बहुती स्मूध लिस लुक ते नहीं है ताकि वो नैच्रल ग्लोई लगे जादा ओ लगे ना की हाइलाइटर ग्लोई है तो इन नैच्रल ग्लोई के लिए पहले हाईलेटर को यसे पकड़ के की बारी है मतलब लिप पे अभी मैंने लिपस्टिक कोई आज अप्लाइनी करनी आज मैंने लिपस्टिक की जगा पे लिप बाम को अप्लाइ करना और यह कलर यह वाला लिप बाम है ना तो यह वाला मैंने लगा लिया है तो यहाँ पे सिंपल और स्वीट सी कूल सी मेकप काइस कंप्लीट होती है और और क्या रहता है अभी हां कुछ नहीं रहता बस अभी मैं अपनी लिपाम को सेट करूँ एसे एसे करके तो अब यहां पे हमारे जो मेकप लुक है वो कंप्लीट हो चुकी है अब हेस्टाइल लाइंग सो सुल लगा था कि हेस्टाइल में आपके साथ नहीं शेयर करोंगी बढ़ फिर 25 में कामीरा आउन कर के शेयर कर लिया है wow जो करके लाजियने गगहांगतки और व कर दिख रें आपको ईडालें ने गई जो इस प्रफरेश से लसे बाइस solid जो कर एक दिन पहले तो उसकी वज़र से अपनी पीडल करें तो यहां पर यह मेर्वाली सा है का है बालों को च vida है आनिका है यह थोड़ा सा ब्रहें को आलों चीब के यह को क्या इंप यह सब और यह इंचा भी अच्छी लगी हो जो हमने बिना फाउंडेशन और बिना कंजिलर की की है तो अगर आपको सिरियसली आप भी अग्री करते हैं जौन सी चान सी चीजे मैंने वीडियो में बोली है तो हिट लाइक करना और सब्सक्राइब बटन को भी हिट करना और साथ ही भी नौटिकेशन बैल को भी हिट करना और कमेंट सेक्शन में अपने व्यू जरूर शेर कीजिएगा अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है इस बेकप लुक के लेटे या इस वीडियो के लेटे तो आप वह भी ही कमेंट सेक्शन में बोल सकते हैं आपको नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई